मित्रों को जै जै सियाराम प्रभू स्री राम की किरपा हमारे शबी मित्रों पर बनी रहे के ही हमारी मंगल कामना है तो मित्रवाज गोश्वामी तुलसी दास जी के कुछ दोहे को अर्थ सहित सुनाते हैं जो उन्होंने केलिउ के बारे में कहा है कलिमल ग्रसे धार्म सब लुप्त भाए सदग्रंथ अदम्भिन निजमती कल्पी करी प्रगट किये बहुपन्थ कल्यूग के पापों ने सब धर्मों को ग्रेस लिया सदग्रंथ लुप्त होगे दम्भियों ने अपनी बुद्धी से कल्पना करकर के बहुत से पंथ प्रकट कर दिये भै लोग सब मोह बस लोभ गर से सुभ कर्म अशुनु हरी जान ग्यान निधी कहऊ कचुक कली धर्म सब ही लोग मोह के बस हो गए सुभ कर्मों को लोभ ने हरप लिया और क्यल्यूग में महात्मा किसे कहते हैं इसके बारे में गोस्वामी जी क्या कहे कि अशुबब बेश भूशन धरे भक्षा भक्ष जेखाई अत्य जोगी तै शीधनल पुझ्यते कली जुगमा ही जो अमंगल बेश और अमंगल भूशन धर्म करते हैं और भक्ष अभक्ष खाने योग्य और न खाने योग्य सब कुझ खा लेते हैं वे ही योगी हैं वेही सिद्ध है और वेही मनुष कलियुग में पुज्य है जे अपकारी चार तिन करग और अबमान तेई अमन क्रम बचन लवार तेई बकता कलिकालम हूँ जिनकी आचरन दूसरे का अहित करने वाले हैं उन्ही का बरा गौरब होता है और वे बेक्ती ही शम्मान के योग होते हैं जो मन बचन और कर्म से लवार यानी की जूट बकने बाले होते हैं वेही कलियुग में बकता माने जाते हैं पोलिये सियाबर राम चंद्र की जै एयोध्या राम लला की जै ब्रिंदावन बिहार इलाल की जै पवन शुत हनुमान की जै बोलो भाई सब शंतन की जै हरहर महादेब जै शिब संभो झाल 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 झाल